नमस्कार दोस्तों मैं चंदन सिंग नेगी स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे यूटूब चैनल टूर गाइड विद नेगी जी में दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा उत्राखंट के हिमाले चेतर में होने वाली दुनिया की सबसे बड़ी पैदल यातरा के बारे में ये यातरा दुनिया की सबसे बड़ी पैदल यातरा होने के साथ साथ ही सबसे ज़्यादा रहस्यमाई भी है क्योंकि ये यात्रा कई सो सालों से इस छेत्र में होती है लेकिन फिर भी भारत में बहुती कम लोग इस यात्रा के बारे में जानते हैं आपने भारत में होने वाली कई धार्मिक यात्राओं के बारे में तो जरूर सुना होगा जैसे अमरनात यात्रा, कैलास मान सरोवर यात्रा, चारधाम यात्रा, वैस्नो देवी यात्रा ऐसी कई सारी यात्रें भारत में होती हैं लेकिन ये यात्रा इन सब में सबसे कठिन और सबसे लंबी यात्रा है दोस्तों ये यात्रा उत्राखन में होने वाली माननन्दा देवी राजजात यात्रा है और ये यात्रा काफी हद तक रहसे में भी है तो चले फिर आज मैं आपको बताता हूँ भारत की सबसे लंबी और सबसे अनुखी यात्रा के बारे में और यकीन मानिए ऐसी यात्रा के बारे में आपने आज से पहले कभी नहीं सुना होगा दोस्तों भारत देश विभिनताओं से भरा देश है यहां हर राज्य और हर सहर में आपको कुछ ना कुछ अनुकी संस्कृती, भासा, बोली और तेहवार देखने को मिल जाएंगे और ऐसी ही एक अनुकी यात्रा होती है उत्राखंड के हिमालई छेत्र में दोस्तों यह नंदा देवी राज्यात यात्रा हर 12 सालों के बाद होती है इसलिए इसे हिमालाई महा कुम्ब भी कहा जाता है अभी अन्तिम यात्रा 2014 में हुई थी और इसके बाद जो अगली यात्रा होगी वो 2026 में आयूजित होगी आपने कुम्ब मेले के बारे में तो सुना होगा कि कुम्ब मेला 12 सालों में लगता है लेकिन कभी किसी यात्रा के बारे में ऐसा नहीं सुना होगा ये यात्रा गडवाल के चमुली जिले के नौटी गाउं से सुरू होती है और हूम कुंड तक पैदल करनी होती है इस यात्रा को करने में 280 किलोमेटर पैदल चलना पड़ता है यहां गाडियों का कोई सादन नहीं है इसलिए यह यात्रा और भी ज़्यादा कठिन हो जाती है इस यात्रा में कुमाओं और गडवाल दोनों छेत्रों के लोग सामिल होते हैं यहां पर कुमाओं और गडवाल दोनों जगाओं की सस्कृतियों के रंग देखने को मिल जाएंगे इस यात्रा की जहांकी 26 जनवरी 2005 को राजपत पर भी निकाली गई थी दोस्तों मा नंदा देवी को हिमाले की पुत्री माना जाता है और लोग कताओं के अनुसार मा नंदा देवी गडवाल और कुमाओं के राजाओं की इस्ट देवी भी थी इस्ट देवी होने के कारण उन्हें कई जगाओं पर राज राजेसुरी देवी के नाम से भी पुकारा जाता है इसके अलावा कुछ लोग मा नंदा देवी को मा पारवती की बहन मानते हैं तो कुछ लोग मा पारवती को ही नंदा देवी मानते हैं अब बात करते हैं कि यह यातरा कब से यहां पर चलती है और क्यों यह यातरा निकाली जाती है तो ये यात्रा इस छेतर में कब से हो रही है इसका कोई सटीक परमार तो नहीं है लेकिन मान्यता है कि आठवी सली से ये यात्रा यहां पर लगातार चली आ रही है और ये यात्रा क्यों होती है इसके पीछे पुरानिक कथा है मान्यता ये है कि मा नंदा देवी एक बार अपने माई के आई थी लेकिन किनी कारण से 12 सालों तक वो अपने ससुराल नहीं जा सकी बाद में उनके माई के पक्स ने बड़े ही आदर सत्कार के साथ उन्हें उनके ससुराल कैलास में भेजा था उनी की याद में हर 12 सालों बाद ये यात्रा निकाली जाती है और गड़वाल और कुमाउं छेत्र में माननन्दा देवी की बहुत माननेता है इन दोनों ही छेत्रों में इनके कई सारे मंदिर भी है इस यात्रा में चमोली के नौटी गाउं से मानन्दा देवी की डोली को सजा करके निकाला जाता है ये यात्रा नौटी गाउं से सुरू होती है और 18,000 फुट की उंचाई पर इस्थिद हुम कुंड तक चलती है इस 280 किलोमेटर की पैदल यात्रा के दोरान रास्ते में घने जंगल, पत्रीले रास्ते, दुर्गम चोटियां और बरफीले पहाडों को पार करना पड़ता है रास्ते में खाने पीने और रहने की कोई व्यस्ता नहीं होती, ये सारी व्यस्ता खुद से ही लोगों को करनी ही पड़ती है ये यात्रा नौटी गाउं से सुरू होने से लेकर वापस पहुँचने तक 280 किलोमेटर हो जाती है और पूरी यात्रा को करने में 20 दिनों का समय लगता है जैसे जैसे यात्रा चलती रहती है, रास्ते में गड़वाल और कुमाउं से भी कई डोलियां और लोग इसमें सामिल होते हैं इस यात्रा की सबसे अनोखी बात ये है कि इस यात्रा की अगवाई कोई इनसान नहीं बलकि चार सिंगों वाला एक भीड करता है आम तोर पर भीडों के दो सिंग होते हैं लेकिन इस विशेज भीड के चार सिंग होते हैं ये भेड आगे आगे चलता है और लोग इसके पीछे पीछे चलते हैं इसके बाद होमकुंट से आगे का सफर ये भेड अकेले ही करता है इसके बाद ये भेड कहां जाता है कैसे जाता है ये कोई नहीं जानता लेकिन लोग कहते हैं कि ये भीड इसके बाद कैलास में चला जाता है इस भीड के कंदे पर गहने, सरिंगार का सामान और भेंट रख दी जाती है ये यातर रास्ते में जहां जहां से होकर निकलती है लोग ढोल और नंगारों के साथ इस यातरा का स्वागत करते है तो इस तरह से ये यात्रा हर 12 सालों बाद होती है और यात्रा में केवल वो ही लोग सामिल होते हैं जो पूरी तरह से स्वस्थ हों क्योंकि रास्ता इतना कठिन और दुर्गम है कि स्वस्थ आदमी ही इस यात्रा को कर पाते हैं तो दोस्तों क्या आप भी किसी ऐसी यातर के बारे में जानते हैं जो इतनी कटिन और रहसमाई हो अगर जानते हैं तो नीचे कमेंट जरूर करना और हमारा आज कई वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक और सेर भी जरूर करना क्योंकि दोस्तों ऐ ऐसी वीडियो बनाने में काफी मेहनत और टाइम लगता है और अगर आप हमारे चैनल पर पहरी बार आए हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब भी जरूर कर लें क्योंकि हम अपने इस चैनल पर ऐसी ही जानकारियां देते रहते हैं तो दोस्तो इसके बाद हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद जैहिंद